नमस्कार, जय हिंद टू ऑल ऑफ यू। आप सभी का स्वागत है Law Wallah के वाईटी प्लेटफॉर्म पर। आज हमारी चर्चा legal concept series में बेटा उस विषय पर होगी, आप किसी भी स्टेट का एग्जाम दो, है ना, जुडिशियल सर्विस का, पीसीएसजे का, आपको अपने हर स्टेट में ये टॉपिक मिल जाएगा, द कॉन्सेप्ट ऑफ dowar, जिसे आप कहते हैं मेहर, कहां पर, अंडर मुस्लिम लॉ। ठीक है, मेरा नाम आत्मा प्रकाश सिंह है, मैं संवैधानिक विशेषज्ञ हूं, फैमिली लॉ का विशेषज्ञ हूं। मेरी सारी किताबें, सारे रिसर्च पेपर वगैरह मेरा जीवन फैमिली लॉ और संविधान को है, इसीलिए मैं तुम्हें dowar पढ़ाने आया हूं। तो चलो dowar की संवैधानिकता को पढ़ते हैं, उसके कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं। मैं अगले दो से तीन मिनट में इसका जो बेसिक प्रियम्बल है वो आपको समझाने की कोशिश करता हूं। कभी मुस्लिम लॉ के अंतर्गत किसी शादी में पार्टिसिपेट किए वो करना बड़ा आनंद आता है। तो बेसिकली बेटा ये जो मुस्लिम लॉ है इसका एक पिक्यूलियर कॉन्सेप्ट है, dowar का होना, मेहर का होना। बेसिकली होता क्या है कि जब शादी वगैरह होती है तो हस्बैंड की तरफ से एक कमिटमेंट होता है कुछ पैसों का या प्रॉपर्टी का। हस्बैंड अपनी होने वाली पत्नी से कहता है कि हे प्रिय, in case of dissolution of marriage, in case of divorce, in case of death, भाई डिसोल्यूशन तो डेथ डिवोर्स दोनों से हुआ, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी, एक सर्टेन अमाउंट ऑफ प्रॉपर्टी मैं तुम्हें दूंगा, उसी को बेटा कहते हैं dowar. Dowar को डाउरी से मत जोड़ लेना, ये बढ़िया कॉन्सेप्ट है, ये प्रोग्रेसिव कॉन्सेप्ट है। ठीक है, कहा गया क्यों दे पति, पत्नी क्यों ना दे? कहा गया अरे भाई पति के तरफ से, भाई पत्नी को हम लोग आर्टिकल 15(3 में वल्नरेबल मानते हैं, डेप्राइव मानते हैं, मतलब जो महिला है उसे कमजोर वर्ग का माना जाता है। कहा गया पति सम्मान दे रहा है महिला को, वही सम्मान जिसकी चर्चा भारत की सुप्रीम कोर्ट फ्रांसिस कोरेली में आर्टिकल 21 में कहती है कि आर्टिकल 21 में जो लाइफ शब्द है वो तो इसके बिना अधूरा है, डिग्निटी के बिना सम्मान के अधूरा। तो जब मैं आपको इस कॉन्सेप्ट से जोड़ रहा हूं तो आप हमेशा याद रखना बेटा, ये बेसिकली जेंडर जस्टिस से जुड़ा है, सोशल जस्टिस से जुड़ा है, आर्टिकल 21 से जुड़ा है, right to life and liberty से जुड़ा है। ठीक है, और ये वही डिग्निटी है जिसका सहारा लेकर भारत की सुप्रीम कोर्ट ने 20 अगस्त, 20 अगस्त था ना, 20 अगस्त 2017 को ट्रिपल तलाक का जब जजमेंट आया तो कहा गया ट्रिपल तलाक की जो प्रथा है, कस्टम है, वो मुस्लिम महिला की डिग्निटी के खिलाफ है। इसी डिग्निटी को प्रमोट करने के लिए, एम्बोल्डन करने के लिए ये जो डॉक्ट्रिन मैं आपको पढ़ा रहा हूं dowar, तो ये बड़ी महत्वपूर्ण है। मेहर कह लो, dowar कह लो, कुछ भी कह लो। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, यदि मैं बड़ी संक्षेप में इस विषय के ऑब्जेक्टिव को आपको समझाना चाहूं तो ऑब्जेक्टिव बिल्कुल रूल ऑफ लॉ से जुड़ा है, एविडाइसी से जुड़ा है।
तो ये जो हस्बैंड है ना, ये लंबे समय से, और मुस्लिम लॉ में तो ज्यादा ही होता है, आपने देखा ट्रिपल तलाक वगैरह में क्या होता था, कई तरीके के डाइवोर्स होते हैं, सिया सुन्नी को पढ़ लीजिए आप, हिंदू लॉ तो चलो कोडिफाइड हो गया, इन लोगों की जो जितनी खराब कस्टम वगैरह थे वो 1955 में खत्म हो गए। तो कहा गया कि साहब कैप्रिसियसली मतलब अन्यायपूर्ण तरीके से, मनमाने तरीके से डाइवोर्स दिया जाता है। तो यदि आपने मतलब किसी भी मुस्लिम पति ने महिला को, मुस्लिम महिला को डाइवोर्स दे दिया और पैसा रुपया कुछ दिया नहीं, प्रॉपर्टी दिया नहीं, कोई वादा नहीं, कोई कमिटमेंट नहीं, तो बेटा फिर उसके सामाजिक न्याय का क्या होगा, उसके आर्थिक न्याय का क्या होगा, वो बेचारी तो बिल्कुल हेल्पलेसनेस स्टेट में चली जाएगी। तो इस कॉन्सेप्ट के ऑब्जेक्टिव को यदि आपको समझना है कि भैया हमें मुस्लिम हस्बैंड के ऊपर एक ऑब्लिगेशन पुट करना है कि एक तो आप मनमाने ढंग से डिवोर्स मत दीजिए, और अगर देंगे तो आपके ऊपर एक ऑब्लिगेशन है कि आप अपनी पत्नी को गुजारा भत्ता कह लीजिए, सस्टेनेंस कह लीजिए, dowar कह लीजिए, मनी कह लीजिए, प्रॉपर्टी कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, सर्टेन अमाउंट जो तय होगा शादी के समय वो आपकी तरफ से दिया जाएगा, ताकि जो आपकी पत्नी है आपके डिवोर्स देने के बाद, आपके मृत्यु के बाद, मतलब दर्द दर्द की ठोकरें ना खाए। बेसिकली वही है सामाजिक न्याय। तो हमें मुस्लिम पत्नी को, मुस्लिम वाइफ को सामाजिक न्याय से जोड़ना है, इसलिए यह कॉन्सेप्ट बड़ा महत्वपूर्ण है। आप मेरी स्लाइड के माध्यम से अपने इस कॉन्सेप्ट को बेटा बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर करो कि dower also known as the mehr in Islamic law refers to amount of money, पहला नंबर, काइंड ऑफ प्रॉपर्टी दूसरा नंबर, that a husband पति पेज टू his wife अपनी पत्नी को देगा, as a mark of respect उसे सम्मान देने के लिए, as a mark of support उसे सहारा देने के लिए। तो ये बेसिकली फाइनेंशियल प्रोविजन है। हम इकोनॉमिक जस्टिस की बात करते हैं भारत के संविधान की प्रस्तावना में, मुस्लिम महिला मुस्लिम पत्नी की इकोनॉमिक जस्टिस का क्या होगा यदि पति को यह परमिशन दे दी जाए, जाओ यार छोड़ दो, नहीं, पति की जिम्मेदारी है सस्टेनेंस, पति की जिम्मेदारी है वेलफेयर। इससे आप सेक्शन 125 सीआरपीसी को भी जोड़कर देख सकते हैं। दोनों का बेटा ऑब्जेक्टिव बिल्कुल सेम है, सामाजिक न्याय को करना, आर्थिक न्याय को मजबूती प्रदान करना। ठीक है, तो चलो मैं आपको आगे लेकर बढ़ता हूं। काइंड्स ऑफ dowar, इसको बाद में पढ़ेंगे, चार तरीके के होते हैं, मैं अभी आपको बताऊंगा। पहले बेटा मैं आपसे कुछ डेफिनेशन की चर्चा करना चाहता हूं, क्योंकि एग्जाम में बिना परिभाषा के, बिना मुल्ला वगैरह को रेफर किए, अमीर अली को रेफर किए, आपका आंसर हमेशा अधूरा माना जाएगा। तो पर्पस इन शॉर्ट मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट सीरीज का बेसिक प्रियम्बल ही यही है कि जो पढ़ाया जा रहा है उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, बाकी तो आप खुद ही बुद्धिमान हैं, आप लोगों के पास सारी किताबें मौजूद हैं।
तो यदि मैं इस्लामिक लॉ की बात करता हूं तो उसके पहले मैं इंग्लिश लॉ की बात करता हूं। इंग्लैंड में क्या होता है, देखो ये जो dowar वाली व्यवस्था है ना, वहां भी चलती है, लेकिन वहां यह कहा जाता है कि जो पति है जब उसकी मृत्यु होगी तो उसकी मृत्यु के बाद जो डिसीज्ड हस्बैंड है उसकी जो लैंड वगैरह वो छोड़ के गया है उसमें से सर्टेन पोर्शन काट कर, काट कर मतलब एक जो शेयर है वो उसकी वाइफ को दे दिया जाएगा कि वो अपना गुजारा भत्ता कर सके और अपने बच्चों का पालन कर सके। तो ये इंग्लिश लॉ में भी है, ये मुस्लिम लॉ में भी है, लेकिन मेरे देश का जो मुस्लिम लॉ है, ठीक है ना, उसमें बेहतर रूप से इस व्यवस्था को प्रतिपादित किया गया है, इंप्लीमेंट किया गया है। पढ़ो मेरे साथ किस रूप में। In Islamic law dower is explained as the payment made by husband to the wife at the time of marriage. शादी के समय गवाहों के सामने, जो शादी करवा रहा है रिश्तेदारों के सामने, मतलब आप समझिए शादी के समय बेटा कंसिडरेशन के रूप में, जिसे हम कहते हैं एवज, एवज मतलब इसकी वजह से तो शादी हो रही है। कहा साहब ये कंसिडरेशन है भाई, मुस्लिम मैरिज को हम कहते हैं ना कि वो कॉन्ट्रैक्ट है, सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। तो अमीर अली क्या कहते हैं इस थ्योरी को समझाते हुए कि dower is consideration which belong absolutely to the wife. Absolutely याद रखना, जैसे हमारे यहाँ हिंदुओं में स्त्री धन का कॉन्सेप्ट है, तो कहा गया साहब ये एक एब्सोल्यूट राइट है जो मुस्लिम वाइफ को मिलता है, ठीक है। मुल्ला क्या कहते हैं? मुल्ला साहब कहते हैं it is a sum of money, पैसा, it is a kind of description of some property which, which नहीं, which the wife is entitled to receive from the husband in consideration of marriage. ये जो शब्द है ना बेटा, इन कंसिडरेशन ऑफ मैरिज, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। मैंने कहा ना एवज में, ठीक है ना, किसके एवज में? शादी के एवज में, ठीक है। तो चलो इसको थोड़ा सिविल कॉन्ट्रैक्ट से जोड़कर देखते हैं, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट ऑफ dowar को सिविल कॉन्ट्रैक्ट के साथ थोड़ा जोड़कर देखते हैं। आप सभी कॉन्ट्रैक्ट पढ़ रहे होगे, शिवानी मैम पढ़ाती हैं, बेहतरीन तरीके से पढ़ाती हैं। हम कंसिडरेशन को पढ़ते हैं, ठीक है ना। कंसिडरेशन में कहते हैं पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, कुछ भी कर लो कंसिडरेशन के रूप में। तो जब हम dowar को, मेहर को कंसिडरेशन के रूप में अप्रिशिएट कर रहे हैं तो हमें ये मतलब हमेशा ध्यान रखना है कि ये जो शादी है, मुस्लिम मैरिज, ये dowar का जो कॉन्सेप्ट है बेटा, आप इसे dowar बोल लो, मैं dowar बोलता हूं, प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है, मेहर, ये एक एसेंशियल कंपोनेंट है, होगा ही होगा।
जैसे आप हिंदुओं की मैरिज में कहेंगे सप्तपदी, सात फेरा लो नहीं तो नहीं मानेंगे शादी। मैं कहूँगा मुस्लिम शादी में एसेंशियल कंपोनेंट के रूप में dowar होना ही होना चाहिए। समझ में आ रही है बात? तो महत्वपूर्ण है, महिलाओं के अधिकार से जुड़ा है। So unlike a civil contract, मैंने आपके लिए लिखा, unlike a civil contract the consideration in Muslim marriage is the dower itself. तो ऐसा नहीं है कोई कंसिडरेशन की बात हो रही है शादी में, लेकिन ये जो dowar का कॉन्सेप्ट है बेटा, यही है कंसिडरेशन, जहाँ पर बेटा हस्बैंड को कहा जा रहा है कि आपके ऊपर एक मैंडेट है, हमने उस मैंडेट को धर्म से जोड़ दिया, पैगंबर मोहम्मद से जोड़ दिया, हमने उसे ड्यूटी से जोड़ दिया, law से जोड़ दिया कि कैसे नहीं दोगे, देना पड़ेगा तुम्हें, है ना। पहले जो शादियाँ वगैरह होती थी ना, वो कोई प्रॉपर व्यवस्था के अनुरूप नहीं होती थी, कोई स्ट्रक्चर्ड शादी नहीं होती थी, है ना। पापा से खरीद लिया, लड़की को लड़की मतलब उठा के लेकर चले गए, पैसा दिया नहीं दिया, मतलब जिसे कहते हैं बड़ी फ्रेगमेंटेड व्यवस्था थी। तो all the credit goes to prophet साहब, जिन्होंने इस पूरी शादी की व्यवस्था को एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म से जोड़ा। और तभी से बेटा, अब चूँकि इस पर कॉम्प्रिहेंसिव चर्चा करेंगे अपने Batches में, मुझे आपके कॉन्सेप्ट को दूर करना है। तो मैंने कहा एक एसेंशियल है शादी का, हस्बैंड का कमिटमेंट, हस्बैंड का सपोर्ट, हस्बैंड का सपोर्ट शादी के पहले, शादी के समय, शादी के बाद भी। एलआईसी की तरह है, जीवन के पहले, जीवन के बाद भी। तो जब शादी हो रही है तभी आप वचन दे देंगे, वो वचन पूरी शादी में चलेगा। और यदि डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज होता है, चाहे वो डेथ से हो, चाहे डिवोर्स से हो, कैसे भी हो, ठीक है ना, तो ये पैसा देना पड़ेगा। चलो भाई 10 मिनट हो गया, मैं आपको लेकर चलता हूँ टाइप्स ऑफ dowar पे। चार तरीके के होते हैं, आप मेरे साथ पढ़िए। पहला जो टाइप्स है dowar में, मेहर में, उसे हम कहते हैं मुटा, ठीक है ना। आप शादी के बारे में पढ़ते ही होंगे, मुटा मैरिज के बारे में। तो basically Muta marriage is one of the kinds of dower in the Muslim law. It refers to a marriage that is contracted for a specified period of time. कोई परमानेंट व्यवस्था तो है नहीं, क्यों साहब, ठीक है ना। तो कहा यह गया कि ठीक है, वहाँ भी dowar की व्यवस्था हो सकती है, लेकिन यदि मुटा मैरिज में शादी कंज्यूमेट नहीं हो रही है, ठीक है ना, अगर कंज्यूमेशन ऑफ मैरिज नहीं है, तो जो महिला है उसे केवल हाफ dowar मिलेगा मुटा मैरिज में, ठीक है। तो ये जो कंज्यूमेशन का कॉन्सेप्ट है, हम हिंदू law में भी इसे पढ़ते हैं बेटा, ठीक है ना। तो ये जो कंज्यूमेशन का कॉन्सेप्ट है, इसमें कहा यह गया कि यदि शादी नहीं कंज्यूमेट हो पाई तो महिला जो है वो अधिकारी है dowar की, लेकिन उसे केवल आधा मिलेगा। अगर कंज्यूमेट हो गई मोटा मैरिज में तो जो पत्नी है, ठीक है, सर्टेन पीरियड के लिए, स्पेसिफाइड पीरियड के लिए, फिर उसे बेटा पूरा मिल सकता है, ठीक है, पूरा dowar मिलेगा।
और ये जो स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम है, मान लीजिए एक साल के लिए मोटा मैरिज है, ठीक है, पत्नी छह महीने में कहती है नहीं विड्रॉ करिए, कहा गया नहीं, तब वो एंटाइटल्ड नहीं है। समझिए, इसके दो तीन कॉन्सेप्ट है, इसे अपन आराम से भी पढ़ेंगे, लेकिन मुटा dowar एक अधिकार है, मुटा मैरिजेस में भी मिलता है। चूंकि मुटा marriage specified period of time की शादी है, तो इससे जुड़ा तीन कॉन्सेप्ट है। कंज्यूमेट हुई शादी आधा मिले, पूरा मिलेगा, कंज्यूमेट नहीं हुई आधा मिलेगा। वाइफ पहले ही विड्रॉ कर गई जो स्पेसिफाइड पीरियड है, wife will not be entitled, ठीक है। चलिए दूसरे तरीके के dowar को समझते हैं, उसे कहते हैं स्पेसिफाइड dowar, ठीक है ना। स्पेसिफाइड dowar मतलब बता दिया गया, स्पेसिफाई कर दिया गया। ध्यान से पढ़िए ये क्या है। It refers to a specific amount of money. Specific मतलब आप समझ रहे हैं, बड़ा पिक्यूलियर, पता है, स्पेसिफिक है। और property that is mutually agreed upon by the parties involved in the marriage, the amount of dower difference between Sunni law and Shia law. कहा गया साहब जब शादी हो रही है तो जो पैसा है, जो प्रॉपर्टी है, वो तय कर ली गई, इतनी ही होगी। अब शिया Law में सुन्नी Law में बेटा अलग हो सकता है। उदाहरण के लिए यदि आप सुन्नी Law की बात करें तो वो जो मैक्सिमम और मिनिमम अमाउंट का कॉन्सेप्ट है बस वही है, बाकी तो दोनों में मिलेगा। आप यदि सुन्नी Law की बात करते हैं तो जो मिनिमम अमाउंट है, से आप कहेंगे साहब ये क्या मजाक है, वो 12 से 13 रुपए है, ठीक है ना। 12 से 13 रुपए का मतलब क्या हो गया, 10 दिरहम, मतलब जो मैंने पढ़ा है, ठीक है ना। अब बेसिकली ये जो शिया Law है, है ना, अच्छा अपर लिमिट क्या होगी सुन्नी में, ये तो चलिए मिनिमम लिमिट हो गई। अपर लिमिट क्या है, no upper limit, no limit, जितना मन उतना दे दो, कोई अपर लिमिट नहीं है। ये सुन्नी Law है। लेकिन इसके बिल्कुल अलग जब हम शिया Law की बात करेंगे बेटा, तो शिया में no minimum limit, no maximum limit. तो ये जो नियम मैं आपको बता रहा हूं, ये दोनों ही नियम जो है वो स्पेसिफाइड dowar की बात कर रहा हूं कि शिया का कॉन्सेप्ट अलग है, सुन्नी का कॉन्सेप्ट अलग है, लेकिन जो दूसरा प्रकार है बेटा वो स्पेसिफाइड dowar का है, ठीक है। अब कहा गया साहब ये जो लोअर पेमेंट है ये किस अधिकार पर तय होगा? अरे भैया जो हस्बैंड है, जो उसकी फाइनेंशियल कैपेबिलिटी है उसका ध्यान रख लो। नहीं, अब गरीब आदमी से क्या कहोगे, मतलब आपने कह दिया मिनिमम इतना तो होना ही चाहिए, कोई गरीब आदमी है शादी करना तो उसका भी मौलिक अधिकार है, तो कहां से देगा? तो शिया और सुन्नी में डिफरेंस है, ठीक है।
If the dower amount has been determined, if the dower amount has been determined prior to or at the time of marriage, it is referred to specified dower महरे मुसम्मा, है ना। कहा यह गया कि यदि dowar का जो पैसा है, अमाउंट है, प्रॉपर्टी है, यदि उसका डिटर्मिनेशन हो गया शादी के पहले या शादी के समय, तो हम उसे स्पेसिफाइड dowar कह सकते हैं। एक बढ़िया केस है कुकैया बेगम वर्सेस राधा किशन। आप कहेंगे साहब यहाँ तो सेकुलरिज्म है, 1944 का है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा amount of dower can be increase by mutual consent after marriage. कहा गया ठीक है साहब, बहुत प्यार मोहब्बत है, पति ज्यादा पैसा कमा रहा है, पत्नी ने कहा यार बढ़ा दो उसको, तो पति बढ़ा भी सकता है, ठीक है। तो चलिए बेटा, तीसरा विषय है प्रॉम्प्ट dowar, ठीक है। जो तीसरा टाइप है उसे अपन कहते हैं प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट मतलब तुरंत। The dower payment is further categorized into prompt payment and deferred payment. A prompt dower, as the name suggests, must be paid promptly upon demand. कहा गया एक ऐसा dowar जब मांगा जाए तब दो, ठीक है। यह अधिकार है पत्नी का, है ना, कि हस्बैंड के ऊपर एक ऑब्लिगेशन है कि जब मांगा जा रहा है उसी समय देना पड़ेगा, ठीक है। अब जब मांगो तब दो में कॉन्सेप्ट आता है शादी के पहले या शादी के बाद। अब मैं शादी बोलूं, आप निकाह मानना, है ना। तो प्रॉम्प्ट dowar का जो पेमेंट है बेटा, वो जो शादी है, ठीक है ना, उसके पहले भी हो सकता है, शादी के बाद भी हो सकता है। शादी के बाद मतलब कंज्यूमेशन के पहले, ठीक है ना, तो इसे अपन कहते हैं prompt dower. Consequently, the husband right to restitution of conjugal rights arises only after the dower payment has been fulfilled. Restitution of conjugal rights हम लोग हिंदू मैरिज एक्ट में पढ़ते हैं सेक्शन 9 वगैरह में, तो ये मुस्लिम हस्बैंड के पास भी बेटा आर ओ सी आर है। तो कहा गया आर ओ सी आर को एक्सरसाइज करने का मतलब है कि आप पहले dowar तो दीजिए। पत्नी चली गई घर नाराज होके, हम नहीं आएँगे, dowar नहीं दे रहे हैं। कहा भैया ले लो अपना dowar. कोर्ट के पास जाने का मतलब है, कहा साहब हम इनको दे दिए हैं इनका जो मेहर है, अब तो कहिए रेस्टिट्यूट कर जाएँ अपने कंजुगल राइट्स के प्रति। तो कहा यह जाता है बेसिक थंब प्रिंसिपल है, it can be inferred that dower should be paid before the marital relationship is consummated, है ना। ये बेसिकली जो नियम है बेटा ये प्रॉम्प्ट dowar में होता है, ठीक है। इसमें एक केस है रबिया खातून का, In the case of Rabia Khatun versus Mukhtar Ahmad 1966, Allahabad High Court ruled that wife may refuse to live with her husband or engage in sexual intercourse until the prompt dower has been uh, paid. ठीक है। It was further stated that prompt dower is payable upon demand and proof of sexual intercourse is not necessary to claim payment. कहा गया साहब बट डिमांड की जरूरत है। पत्नी ने कह दिया हमने डिमांड की थी, कोर्ट ने कह दिया सफिशिएंट है, बहुत है। सेक्सुअल इंटरकोर्स का स्टैब्लिश होना बेटा जरूरी नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब चौथे dowar की तरफ चलते हैं जिसे हम कहते हैं मेहर मुअज्जल। आप उसे कहेंगे डेफर dowar, जिसे टाला जा सके। मेहर मुअज्जल, it refers to a dower that is not immediately payable after consummation of marriage. पिछले वाले में प्रॉम्प्ट में था बिफोर कंज्यूमेशन ऑफ मैरिज, इसमें कहा जा रहा है आफ्टर कंज्यूमेशन ऑफ मैरिज, ठीक है ना। जरूरत नहीं है साहब, dower that is not payable after consummation, कर लीजिए कंज्यूमेशन आप, लेकिन जरूरत नहीं है कि आप तुरंत dowar दे दीजिए, इसे टाला जा सकता है। कब तक टाला जा सकता है? तो कहा यह जा रहा है, इसका जो कॉन्सेप्ट है आपको इसे समझना होगा। कहा यह जा रहा है डेफर dowar में बेटा कि ये कब पेबल है, कोई कॉन्टिजेंसी के होने पर, कोई स्पेसिफिक इवेंट के होने पर, एक पर्टिकुलर पीरियड के एक्सपायरी होने पर, उसमें आप डेथ को देख सकते हैं, उसमें आप डिवोर्स को दे सकते हैं। तो वाइफ तब तक एंटाइटल्ड नहीं होगी जब तक वो स्पेसिफिक इवेंट जिस पर म्यूचुअल कंसर्न दोनों का हुआ है उस वो कारित ना हो जाए, डेथ हो जाए, डाइवोर्स हो जाए, एक टाइम पीरियड बीत जाए, तो आप कहेंगे साहब अब तो दे दीजिए। तो डेफर dowar में कंज्यूमेशन कर लीजिए, शादी कर लीजिए, हंसी खुशी रहिए। हाँ, महिला के पास अधिकार है कि कुछ होगा, कोई परिस्थिति घटेगी तब हमको पैसा मिलेगा, ठीक है। चलिए, मैं आशा करूंगा आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी। आप कहेंगे सर बहुत तेजी से आप आगे बढ़ रहे हैं, वन वे कम्युनिकेशन है, मुझे केवल पढ़ाना है, क्यों? अगर कोई डाउट होगा तो मैं आपके डाउट को भी लूंगा, जैसे हमेशा लेता हूं। तो जो चौथा विषय है बेटा वो है प्रॉपर dowar, ठीक है ना, नाम ही में है प्रॉपर, तो आप समझ सकते हैं। Proper dower is determined when the husband and wife have not predetermined the amount of dower. In such cases, the wife has the right to determine a reasonable and appropriate dower amount based on her judgment. कहा गया कुछ भी तय नहीं हुआ था पहले से, तो कहा गया पत्नी क्या मांगेगी? पत्नी मांगेगी रीजनेबल dowar. वही रीजनेबिलिटी जिसकी चर्चा हम मेनका गांधी में नेचुरल जस्टिस में आर्टिकल 21 में करते हैं कि इस देश में जो कुछ भी होगा वो जस्ट होगा, फेयर होगा, रीजनेबल होगा। तो कहा गया इसमें पति का ये नहीं देखे जाएगा पति नौकरी करता है, बेरोजगार है, पति बीमार है, स्वस्थ है, नहीं साहब, हमें उसकी अर्निंग फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को नहीं देखना है, क्योंकि नाम ही है प्रॉपर dowar. तो प्रॉपर dowar का क्या मतलब होता है कि वो रीजनेबल है। तो ये जो मैंने आपको पिछले 10 मिनट में dowar के पार्ट्स बताए, ये बेटा टाइप्स हैं। एग्जामिनेशन में यदि आपको मौका मिलता है तो आप सभी की ऊपर थोड़ी थोड़ी रोशनी डालो, एग्जामिनर को खुशी होगी। देखो ये जो dowar है, मेहर है, इसे बढ़ाया जा सकता है। हस्बैंड किसी भी समय जब शादी हो जाए तो ठीक है, इंक्रीज कर लेगा, और वाइफ उसे रेमिट भी कर सकती है, पूरा छोड़ सकती है, आधा छोड़ सकती है। हाँ, एक विषय है कि एक मुस्लिम महिला कब अपने dowar के अधिकार को छोड़ सकती है, एटलीस्ट प्यूबर्टी तो अटेंड कर ले, है ना। तो यदि कोई मुस्लिम महिला है, उसने प्यूबर्टी को अटेंड कर लिया है, तो she is taken to be a competent person who can relinquish her right of dower, ठीक है ना। अब आप इसको सेक्शन 90 से भी जोड़ सकते हैं, हम लोग आईपीसी में पढ़ते हैं, कंसेंट होने का मतलब है that should be free consent. Section 10 भी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की यही बात करता है कि भैया अंडू इन्फ्लुएंस ना हो, फ्रॉड ना हो, मिस रिप्रेजेंटेशन ना हो, ठीक है। तो एक और कॉन्सेप्ट है इसमें कि मान लीजिए पति नहीं दे रहा है, है ना, पति बदमाशी कर रहा है, हम नहीं दूंगा, नॉन पेमेंट ऑफ dowar है, ठीक है, हो सकता है ना, पति वगैरह इस तरह की बदमाशी करते हैं। तो मुस्लिम Law कहता है बेटा, क्या कहता है मुस्लिम Law? कहता है कि जो मुस्लिम पत्नी है, एक पत्नी या एक विधवा अपने dowar के राइट को कंपेल करने का अधिकार भी उस महिला को देती है। पत्नी क्या कर सकती है बेटा? पत्नी कोहेबिट करने से मना कर सकती है, कहेगी किसी भी प्रकार का सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं होगा जब तक हमको dowar नहीं मिल जाता है। मुस्लिम Law के अंतर्गत एक विधवा को अपने मृत पति के संपत्ति में अधिकार पाने का भी एंटाइटलमेंट है कि साहब हमारा dowar नहीं पे है, मेरा पति मर गया है, बहुत लोग हैं, लेकिन हमको हमारा अधिकार दीजिए, ठीक है ना। और ये अधिकार तब भी बनता है जब पति और पत्नी ने शादी के समय dowar के अमाउंट को डिटरमिन नहीं किया। तो ऐसा नहीं है कि केवल अधिकार है, उसकी रेमेडी भी है कि साहब पत्नी के पास ये अधिकार है, शादी के समय कोहेबिटेशन से मना कर दे, कोई डाइवोर्स नहीं होगा कि साहब ये कोहेबिट नहीं कर रही है हमारे साथ, और यदि पति मर गया है तो उसके संपत्ति में हक आ, मिल सके। इसे अपन कहते हैं राइट ऑफ, जो दूसरा वाला कॉन्सेप्ट मैंने बताया कि पति की संपत्ति में right of retention in lieu of unpaid dower, ठीक है।
तो मैंने कहा ये एक प्रोग्रेसिव कॉन्सेप्ट है, सोशल जस्टिस से जुड़ा है, इकोनॉमिक जस्टिस से जुड़ा है बेटा। तो इस विषय को यदि आप संवैधानिकता के साथ एग्जामिनेशन में लिखेंगे तो आपका आंसर बेहतरीन होगा, ठीक है ना, और आपका आंसर अलग माना जाएगा। तो इसी के साथ इस टॉपिक को मैं अंत करता हूं। यदि आपको कोई भी डाउट है, ठीक है ना, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैंने आपके 24 मिनट लिए कोशिश की इन 24 मिनट में dowar को लेकर एक बढ़िया रोशनी डाल सकूं। फिर आऊंगा ऐसे ही किसी कॉन्सेप्ट सीरीज में एक और टॉपिक को पढ़ाऊंगा, कोशिश करूंगा मुस्लिम लॉ ही बार-बार लेकर आऊं, संविधान तो पढ़ा ही रहा हूं हर प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए, thank you so much everyone, बहुत सारा प्यार आप सभी को, जय हिंद।